Hello student, कैसे हैं आप सभी? मुझे उम्मीद है कि सब अच्छे से होंगे। तो आज हम लोग साइंस फर्स्ट में चैप्टर वाइज जो है मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन है वो देखने वाले हैं। चैप्टर वाइज जो वेटेज है वो देखेंगे, ठीक है। तो उससे पहले मैं बताता चलूँ कि आपको मैथ्स के सारे चैप्टर जो मैंने पढ़ाया है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, चेक करिए, आपको सारे के सारे वीडियोस हैं, वीडियोस के लिंक मिल जाएंगे, ठीक है। तो चलो देखते हैं और समझते हैं कि साइंस फर्स्ट में जो चैप्टर है क्या क्या है। देखो ग्रेविटेशन जो है, ग्रेविटेशन पे आपको पाँच मार्क्स है। तो ये सारे जो मैंने लिया है टोटल सिक्सटी मार्क्स है, साठ मार्क्स विथ ऑप्शन है, चालीस मार्क्स का आपका पेपर है और बीस मार्क्स जो रहेगा आपका ऑप्शनल आने वाला है। तो टोटल मिला के आपको साठ मार्क्स का पेपर आने वाला है देखा जाए तो, ठीक है। तो विथ ऑप्शन के साथ ये मार्क्स है। ग्रेविटेशन की बात करूँ तो पाँच मार्क्स के लिए है। पीरियोडिक क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट ये छः मार्क्स के लिए आने वाला है, ठीक है। केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन ये भी छः मार्क्स के लिए। सेकेंड चैप्टर बहुत ईजी है और मुझे उम्मीद है कि आप उस पर प्रिपरेशन अच्छे से करेंगे। तो सेकंड चैप्टर अच्छे से कर लेना आप, ताकि छः मार्क्स आपको पूरी आसानी से मिल जाए, ठीक है। आगे बात करते हैं हम लोग केमिकल रिएक्शन के बाद इफेक्ट ऑफ इलेक्ट्रिक करंट, ये सात मार्क्स का है, ठीक है। इसमें right hand left hand rule वो सब आने के चांसेस है। तो उसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं हीट का। तो हीट जो है आपका पाँच मार्क्स का जो है हीट से आने वाला है। रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है और सबसे ज़्यादा कवरेज इसी से है सात मार्क्स के लिए, और इफेक्ट ऑफ इलेक्ट्रिक करंट यहाँ से है, है ना। तो दोनों देख सकते हो सात मार्क्स सात मार्क्स, और तीसरा जो है कार्बन कंपाउंड ये भी सात मार्क्स के लिए, ठीक है। लेंसेज देख लेते हैं हम लोग, ये भी छः मार्क्स के लिए आने वाला है लेंसेज आपका। फिर उसके बाद स्पेस मिशंस बहुत आसान चैप्टर है जिसमें आसानी से आप पाँच मार्क्स निकाल सकते हो, और पास होने के लिए आपको सिर्फ और सिर्फ कितने मार्क्स चाहिए, चौदह मार्क्स चाहिए, ठीक है। तो सभी को मालूम होगा चालीस में से सिर्फ चौदह मार्क्स लिए तो पास हो जाओगे, तो बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है। तो आप इसके स्क्रीनशॉट ले लो बच्चों, ठीक है। मुझे उम्मीद है स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे। तो चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।